क्लास 11 चैप्टर 8 संस्कृतियों का टकराव। इस चैप्टर में हमने पिछले दो क्लास लिया था और ये हमारा लास्ट है, पिजारो और इंका लोग। कॉर्टेस के विपरीत आप पाएंगे कि पिजारो गरीब और अनपढ़ था। वह सेना में भर्ती होकर 1502 ईस्वी में कैरेबियन द्वीप समूह में आया था। उसने कहानियों में इंका राज्य के बारे में यह सुन रखा था कि वह चांदी और सोने का देश एल डोर एडो है। उसने प्रशांत से वहां पहुंचने के लिए कई प्रयत्न किए। एक बार जब वह अपनी यात्रा से घर लौटा स्पेन से, तो वह स्पेन के राजा से मिलने में सफल हो गया और इस मुलाकात के दौरान उसने राजा को इंका के कारीगरों द्वारा बनाए गए सोने के सुंदर सुंदर मर्तबान दिखाए। राजा के मन में लोभ जाग उठा और उसने पिजारो को यह वचन दे दिया कि अगर वह इंका प्रदेश को जीत लेगा तो उसे वहां का राज्यपाल यानी गवर्नर बना दिया जाएगा। पिजारो ने कॉर्टेस का तरीका अपनाने की योजना बनाई, लेकिन वह यह देखकर क्षुब्ध हो गया कि इंका साम्राज्य की स्थिति वहां से बिल्कुल ही अलग थी। 1532 ईस्वी में वहां अताहुयाल्पा ने एक गृह युद्ध के बाद इंका साम्राज्य की बागडोर अपने हाथ में ले ली थी। तभी वहां के परिदृश्य में पिजारो ने प्रवेश किया और उसने जाल बिछाकर राजा को बंदी बना लिया। राजा ने अपने आप को मुक्त कराने के लिए एक कमरा भर सोना फिरौती में देने का प्रस्ताव किया। आज तक इतिहास में इतनी बड़ी फिरौती किसी को नहीं मिली थी, लेकिन पिजारो ने अपना वचन नहीं निभाया। उसने राजा का वध करवा दिया और उसके सैनिकों ने भी जी भर कर लूट मार मचाई। लूटपाट के बाद इंका राज्य क्षेत्र पर कब्जा कर लिया। विजेताओं की क्रूरता के कारण 1534 ईस्वी में ही विद्रोह भड़क उठा, जो दो साल तक चलता रहा, जिसके दौरान हजारों की संख्या में लोग युद्ध और महामारियों के कारण मौत में चले गए। विनाश तो विनाश ही होता है। अगले पांच वर्षों में स्पेनियों ने पोटोसी, ऊपरी पेरू का आज की बोलिविया की खानों में भी चांदी के विशाल भंडारों का पता लगा लिया और उन खानों में काम करने के लिए उन्होंने इंका लोगों को गुलाम बना लिया।
कैब्राल और ब्राजील। ब्राजील पर पुर्तगालियों का कब्जा तो इत्तेफाक से ही हुआ। सन 1500 ईस्वी में पुर्तगाल निवासी पेड्रो अल्वारिस कैब्राल जहाजों का एक शानदार जुलूस लेकर भारत के लिए रवाना हुआ। समुद्री तूफानों से बचने के लिए उसने पश्चिमी अफ्रीका का एक बड़ा चक्कर लगाया और यह देखा कि वह उस प्रदेश के समुद्र तट पर पहुँच गया है जिसे वर्तमान में ब्राजील कहा जाता है। दक्षिणी अमेरिका का यह पूर्वी भाग उस क्षेत्र में आता था जिसे पोप ने पुर्तगाल को सौंप रखा था, इसलिए वे यह विवादित रूप से इसे अपना इलाका मानते थे। पुर्तगालवासी ब्राजील की बजाय पश्चिमी भारत के साथ अपना व्यापार बढ़ाने के लिए बहुत अधिक उत्सुक था, क्योंकि ब्राजील में सोना मिलने की कोई संभावना नहीं थी, लेकिन वहां एक प्राकृतिक संसाधन था जिसका उन्होंने भरपूर लाभ उठाया, और यह थी, यह संपदा थी टिम्बर यानी इमारती लकड़ी। ब्राजील वुड वृक्ष जिसके नाम पर यूरोप वासियों ने इस प्रदेश का नामकरण किया, वहां से एक सुंदर लाल रंजक यानी डाई मिलता था। ब्राजील के मूल निवासी लोहे के चाकू छुरियों और आरियों के बदले में, जिन्हें वे अद्भुत वस्तु मानते थे, इन पेड़ों को काटने और इनके लट्ठे बनाकर जहाजों तक ले जाने के लिए तुरंत तैयार हो गए। एक हंसिए, एक चाकू या कंघे के बदले वे ढेरों मुर्गियां, बंदर, तोते, शहद मोम, सूती धागा और अन्य चीजें जो भी इन गरीब लोगों के पास थी देने को तैयार रहते थे। तुम फ्रांसीसी और पुर्तगाली लोग इस लकड़ी की तलाश में इतनी दूरी से क्यों यहाँ आते हो? क्या तुम्हारे देश में लकड़ी नहीं है? इन मूल निवासी ने फ्रांसीसी पादरी से पूछा। चर्चा के अंत में उसने कहा कि मुझे लगता है तुम बिल्कुल बावले हो। तुम लंबा समुद्र पार करते हो, घोर परेशानियाँ झेलते हो और इतना कठिन परिश्रम करते हो, किस लिए? अपने बच्चों के लिए धन इकट्ठा करने के लिए ही ना। क्या जिस भूमि ने तुम्हें पाला पोसा और बड़ा किया है वह तुम्हारे बच्चों का पेट भरने के लिए पर्याप्त नहीं है? हमारे भी माता-पिता और बच्चे हैं जिन्हें हम बहुत प्यार करते हैं, लेकिन हमें यह पक्का विश्वास है कि जिस भूमि ने हमें पाल पोस कर बड़ा किया है वह उनका भी भरण पोषण कर देगी। इसलिए हम लोग आगे की चिंता किए बिना आराम से जिंदगी जीते हैं। सोचो, इमारती लकड़ी के इस व्यापार की वजह से पुर्तगाली और फ्रांसीसी व्यापारियों के बीच भयंकर लड़ाइयाँ शुरू हो गई और इनमें अंततः पुर्तगालियों की जीत हुई, क्योंकि वे स्वयं तटीय क्षेत्र में बसना और उपनिवेश बसाना जानते थे और चाहते थे। पंद्रह ईस्वी में पुर्तगाल के राजा ने ब्राज़ील के तट को चौदह आनुवांशिक कप्तानियों में बांट दिया, जो वहाँ अस्थायी रूप से रहना चाहते थे और उन्हें स्थानीय लोगों को गुलाम बनाने का अधिकार भी दे दिया। बहुत से पुर्तगाली बासिंदे भूतपूर्व सैनिक थे, जिन्होंने भारत के गोवा क्षेत्र में लड़ाइयाँ लड़ी थी, ठीक है, और स्थानीय लोगों के प्रति उनका व्यवहार अत्यंत ही क्रूर था। 1540 के दशक में पुर्तगालियों ने बड़े बड़े बागानों में गन्ना उत्पादन, ठीक है, और चीनी बनाने के लिए मिलें चलाना शुरू कर दिया। यह चीनी यूरोप के बाजारों में बेची जाती थी और बहुत ही गर्म और नम जलवायु में चीनी की मिलों में काम करने के लिए वे स्थानीय लोगों पर निर्भर हो गए। जब उन लोगों ने इस थकाने वाले नीरस को काम को करने से इनकार कर दिया, ठीक है, तो मिल मालिकों ने उनका अपहरण करवाकर उन्हें गुलाम बनाना शुरू कर दिया। तब स्थानीय लोग इन गुलाम बनाने वाले मिल मालिकों से बचने के लिए वे गाँव छोड़कर जंगलों की ओर चले गए। ज्यों-ज्यों समय बीतता गया, तटीय क्षेत्र में मुश्किलें बढ़ती गई और बड़ा मुश्किल से ही स्थानीय इलाके के लोगों का गाँव बचा हुआ था। लेकिन उनके बदले यूरोपीय लोगों को सुनियोजित कस्बे बस गए। वे तो वहाँ से हट गए, अपने गाँव को छोड़कर इस शोषण से बचने को लेकर वे जंगलों की तरफ़ चले गए और यहाँ पर धीरे धीरे यूरोपीय लोगों की एक बस्ती बसने लगी, जो बड़ी बस्ती के रूप में भी दिखने लगी। मिल मालिकों को गुलाम बनाने के लिए या लाने के लिए मजबूर होकर उन्हें एक दूसरे स्रोत यानी पश्चिमी अफ्रीका की ओर मुड़ना पड़ा। लेकिन स्पेनी उपनिवेशों में स्थिति इससे बहुत ही बिल्कुल विपरीत थी। वहाँ एज़टेक और इंका साम्राज्यों के अधिकांश लोगों से खदानों और खेतों में काम कराया जाता था। इसलिए स्पेनी बासिंदों को औपचारिक रूप से उन्हें गुलाम बनाने अथवा कहीं और से गुलाम लाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। घर या परिवार पर इससे बड़ा कोई अभिशाप नहीं है कि उसका भरण पोषण दूसरों के खून पसीने पसीने की कमाई से हो। जो भी आदमी दूसरों की स्वतंत्रता छीनता है और उस स्वतंत्रता को वापस लौटाने की क्षमता रखते हुए भी नहीं लौटाता, वह अवश्य महापाप का भागी होता है। ये विचार है ब्राज़ील में 1640 के दशक में रहने वाले जेसुइट पादरी एंटोनियो वीरा की है। पंद्रह ईस्वी में पुर्तगाली राजा के अधीन एक औपचारिक सरकार स्थापित की गई। कब? पंद्रह ईस्वी में। बहिया और सैल्वाडोर को उसने उसकी राजधानी बनाया और इसी समय जेसुइट पादरियों ने ब्राज़ील आ, बाहर ब्राज़ील जाना भी शुरू कर दिया था।
यूरोपीय बासिंदे इन जेसुइट पादरियों को पसंद तो नहीं करते थे, क्योंकि वे मूल निवासियों के साथ दया का बर्ताव करने की सलाह देते थे। साथ ही निर्दयतापूर्वक जंगलों में जाकर उनके गांवों में रहते हुए यह सिखाते थे कि ईसाई धर्म एक आनंददायक धर्म है और उसका आनंद लेना चाहिए। सबसे बड़ी बात तो यह है कि ये धर्म प्रचारक दास प्रथा की कड़े आलोच, कड़े शब्दों में आलोचना करता था। देखिए किस तरह से स्पेन और पुर्तगाल ने विजय, उपनिवेश और दास व्यापार की शुरुआत की। जो अभियान पहले अनिश्चित परिणाम वाली समुद्री यात्राओं के रूप में शुरू हुआ था, आगे चलकर उनका यूरोप और उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका और अफ्रीका पर एक अस्थायी प्रभाव पड़ गया। पंद्रहवीं शताब्दी में शुरू की गई यूरोपीय समुद्री परियोजनाओं में एक महासागर से दूसरे महासागर तक के एक अटूट समुद्रिक मार्ग खोज लिए गए और खोल दिए गए। इससे पहले तक इनमें से अधिकांश मार्ग यूरोप के लोगों के लिए बिल्कुल ही अनजान था, अज्ञात था। कुछ मार्गों को तो कोई भी नहीं जानता था। तब तक कोई भी जहाज कैरेबियन या अमेरिकी महाद्वीपों के जल क्षेत्रों में नहीं घुसा था। दक्षिणी अटलांटिक तो पूरी तरह अछूता था। किसी भी जहाज ने उसके पार जाना तो दूर, उसके पानी में भी प्रवेश नहीं किया था और न ही कोई जहाज दक्षिणी अटलांटिक से प्रशांत महासागर या हिंद महासागर तक पहुंचा था। पंद्रहवीं शताब्दी के अंतिम और सोलहवीं शताब्दी के प्रारंभिक दशकों में ये सभी साहसिक कार्य सफलतापूर्वक संपन्न कर लिए गए। प्रारंभिक समुद्री यात्रियों के अलावा अन्य यूरोपवासियों के लिए भी अमेरिका की खोज के बड़े दीर्घकालिक परिणाम निकले। सोने चांदी की बाढ़ ने अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और औद्योगिकीकरण का एक और अधिक विस्तार बढ़ा दिया। 1560 ईस्वी से 1600 ईस्वी तक सैकड़ों जहाज हर वर्ष दक्षिणी अमेरिका की खानों से चांदी स्पेन को लाते रहे। लेकिन मजेदार बात यह हुई कि इसका लाभ स्पेन और पुर्तगाल को उतना नहीं मिला। उन्होंने अपने भारी भरकम मुनाफे को आगे व्यापार या अपने व्यापारी जहाजों के बेड़े का विस्तार करने में नहीं लगाया। उनकी बजाय अटलांटिक महासागर के किनारे किनारे स्थित अनेक ऐसे देश थे, विशेष रूप से इंग्लैंड, फ्रांस, बेल्जियम और हॉलैंड, जिन्होंने इन खोजों का लाभ उठाया। उनके सौदागरों ने बड़ी-बड़ी संयुक्त पूंजी कंपनियां लगाई।
बनाई और अपने अपने बड़े बड़े व्यापारिक अभियान चलाए, उपनिवेश स्थापित किए और यूरोपवासियों को नई दुनिया में पैदा होने वाली नई नई चीज़ों जैसे तंबाकू, आलू, गन्ने की खेती, चीनी, ककाओ और रबड़ आदि से परिचित करवाया। इसके अलावा यूरोप अमेरिका से आने वाली नई फसलों, विशेष रूप से आलू और लाल मिर्च से भी परिचित हो गया। ठीक है, फिर ये फसल यूरोपवासियों द्वारा आगे भारत जैसे अन्य देशों में लाई गई है। उत्तरी तथा दक्षिणी अमेरिका के मूल निवासियों के लिए इन अभियानों के अनेक तात्कालिक परिणाम हुए, जैसे मार काट के कारण मूल निवासियों की जनसंख्या कम हो गई, ठीक है, उनकी जीवन शैली का विनाश हो गया, आ, साथ ही उन्हें गुलाम बनाकर खानों, बागानों इत्यादि में काम करवाया जाने लगा। एक अनुमानित आंकड़ों से पता चलता है कि विजय पूर्व मैक्सिको की जनसंख्या तीन करोड़ से अधिक थी। तीन करोड़ से तीन point three point seven five crore तक रही होगी और एंडियन क्षेत्र की भी यही स्थिति थी, जबकि मध्य अमेरिका में यह एक से एक करोड़ से लेकर ए वन पॉइंट थ्री करोड़ के बीच थी। यूरोपीय लोगों के आने से पहले यहाँ के स्थानीय लोगों की जनसंख्या सात करोड़ थी। फिर डेढ़ सौ साल बाद उनकी आबादी घटकर केवल पैंतीस लाख रह गई। इस जनहानि के लिए लड़ाइयाँ और बीमारियाँ प्रमुख रूप से जिम्मेदार थी। उत्पादन की पूंजीवादी प्रणाली वह होती है जिसमें उत्पादन तथा वितरण के साधनों का स्वामित्व व्यक्तियों या फिर निगमों के पास होता है और जहां प्रतिस्पर्धी खुले बाजार में भाग लेते हैं। अमेरिका में दो बड़ी सभ्यताओं, एक एज़टेक और इंका के अचानक नष्ट हो जाने से यह बात उजागर होती है कि आपस में लड़ने वाली ये दो संस्कृतियां एक दूसरे से बहुत ही भिन्न थी। एज़टेक और इंका दोनों ही साम्राज्यों के मामले में युद्ध कला के स्वरूप ने स्थानीय लोगों को मनोवैज्ञानिक और भौतिक रूप से भयभीत करने में एक निर्णायक भूमिका अदा किया और इस संघर्ष से नैतिक मूल्यों के बुनियादी अंतर का भी पता चलता है कि स्थानीय लोगों के लिए सोने के प्रति स्पेनियों की लोलुपता को समझ पाना असंभव था। 1550 के दशक में खानों का काम चालू हो जाने के बाद सन्यासी डोमिनिगो डी सैंटो टॉमस ने इंडीज की परिषद में कहा था कि पोटोसी नरक का मुख है, जो हर साल हजारों की संख्या में इंडियन लोगों को निगल जाता है और वहाँ के लालची और बेरहम खान मालिक उनके साथ लावारिस जानवरों जैसा बर्ताव करता है।
इन मुठभेड़ों की बर्बरता का एक स्पष्ट परिणाम या प्रमाण यही है कि हारे हुए लोगों को गुलाम बना लिया जाता है। और वैसे गुलाम बनाना आ, कोई नई बात नहीं थी, परंतु दक्षिणी अमेरिका का अनुभव इस दृष्टि से नया था कि इसके साथ साथ वहां उत्पादन की पूंजीवादी प्रणाली का प्रादुर्भाव हो गया। काम की परिस्थितियां भयावह थी, लेकिन स्पेनी मालिकों का मानना था कि उनके आर्थिक लाभ के लिए इस प्रकार का शोषण करना अत्यंत आवश्यक है। 1601 ईस्वी में स्पेन के फिलिप द्वितीय ने सार्वजनिक रूप से बेगार की प्रथा पर रोक लगा दी, लेकिन उसने एक गुप्त आदेश के द्वारा इसे चालू रखने की भी व्यवस्था कर दी थी। किंतु 1609 में एक कानून बनाया गया जिसके अंतर्गत ईसाई और गैर ईसाई सभी प्रकार के स्थानीय लोगों को पूरी स्वतंत्रता दे दी गई। इससे उपनिवेशी यानी यूरोप से आकर यहाँ बसे लोग नाराज हो गए और दो साल के भीतर ही उन्होंने राजा को यह कानून हटाने और गुलाम बनाने की प्रथा को चालू रखने के लिए मजबूर कर दिया। संघर्ष देखिए कैस किस प्रकार से स्थानीय लोग और एक बाहरी लोगों के बीच होता है। तब जब बाहरी लोग आपके इलाकों में व्यापार के मार्फत ही सही धीरे धीरे अपनी बस्तियों को बसा करके पूरे इलाके पर कब्जा करके आपकी सांस्कृतिक विविधता को नष्ट कर देता है और अपने हिसाब से शासन करने के लिए शासक को कानून बनाने के लिए बाध्य करता है। अब नई नई आर्थिक गतिविधियां जोरों से शुरू हो गई। जंगलों का सफाया करके प्राप्त की गई भूमि पर पशुपालन किया जाने लगा। 1700 ईस्वी में सोने की खोज के बाद खानों का काम जोरों से चल पड़ा और इन सभी कामों के लिए एक सस्ते श्रमिक यानी सस्ते मजदूर की मांग हमेशा बनी रही। तो यह स्पष्ट था कि स्थानीय लोग गुलाम बनने का विरोध करेंगे। अब यही विकल्प बचा था कि गुलाम कहाँ से लाया जाए, तो अफ्रीका से लाया जाए और अफ्रीका से ही मंगवाया जाने लगा। सन 1550 ईस्वी के दशक से 1880 ईस्वी के दशक तक जब ब्राजील में दास प्रथा का उन्मूलन उन्मूलन यानी खत्म कर दिया गया था, तो ब्राजील में 36 लाख से भी अधिक अफ्रीकी गुलामों का आयात किया गया, सिर्फ और सिर्फ दास बनाने के लिए, सिर्फ और सिर्फ खेत खलिहानों कल कारखानों में काम करने के लिए।
किंतु यह अमेरिकी महाद्वीपों में आयातित अफ्रीकी गुलामों की संख्या का तकरीबन आधा था। 1750 ईस्वी में कुछ लोग ऐसे भी थे जिनके पास हजार हजार गुलाम होते थे। अफ्रीका के नक्शे पर वे जगहें जहां दास पकड़कर ले जाए गए, ठीक है, ईबोलैंड, कॉन्गो, अंगोला, मेडागास्कर, मोजाम्बिक और तटवर्ती इलाका। दास प्रथा के उन्मूलन के बारे में 1780 के दशक में किए गए प्रारंभिक वाद विवाद में कुछ लोगों ने यह भी दलील दी थी कि यूरोपवासियों के अफ्रीका में आने से पहले भी वहाँ दास प्रथा मौजूद थी। हालांकि यहाँ तक कि 15वीं शताब्दी में अफ्रीका में स्थापित किए जाने वाले राज्यों में भी अधिकांश मजदूर वर्ग गुलामों से ही बना था। उन्होंने यह भी बताया था कि यूरोपीय व्यापारियों को जवान स्त्री पुरुषों को गुलाम बनाने में अफ्रीकी लोगों से भी मदद मिलती थी और ये व्यापारी बदले में उन अफ्रीका वासियों को दक्षिणी अमेरिका से आयात की गई फसलें जैसे मक्का, कसावा, कुमाला आदि जो इनका प्रमुख खाद्य पदार्थ था वे दे देते थे। सत्रह सौ नवासी ईस्वी की अपनी आत्मकथा में ओलाउदाह एक्वियानो नाम के एक मुक्त किए गए गुलाम ने इन दलीलों का उत्तर देते हुए लिखा है कि अफ्रीका में गुलामों के साथ परिवार के सदस्यों जैसा बर्ताव किया जाता था। एरिक विलियम्स पहला आधुनिक इतिहासकार था जिसने पंद्रह जिसने 1940 ईस्वी के दशक में अपनी पुस्तक कैपिटलिज्म एंड स्लेवरी में अफ्रीकी गुलामों द्वारा सही की गई तकलीफों का फिर से जायजा लेने की पहल की थी। उपसंहार। 19वीं शताब्दी के प्रारंभिक दशकों में और दक्षिणी अमेरिका के उपनिवेशों में आकर बसी यूरोपवासीय या यूरोपीय लोगों ने स्पेन और पुर्तगाल के शासन के विरुद्ध विद्रोह कर दिया और वे स्वतंत्र देश बन गए। ठीक वैसे ही जैसे कि सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में तेरह उत्तरी अफ्रीकी सॉरी तेरह उत्तरी अमेरिकी उपनिवेशों ने ब्रिटेन के विरुद्ध विद्रोह करके संयुक्त राज्य अमेरिका का निर्माण कर लिया था। यहाँ मैं फिर से रिपीट कर दूं कि यह देश ठीक उसी प्रकार से स्वतंत्र देश बन गया जैसे सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में तेरह उत्तरी अमेरिकी उपनिवेशों ने ब्रिटेन के विरुद्ध विद्रोह करके संयुक्त राज्य अमेरिका का निर्माण कर लिया था। समझ चाहिए।
क्योंकि दक्षिणी अमेरिका को आज लैटिन अमेरिका भी कहा जाता है, क्योंकि स्पेनी और पुर्तगाली दोनों भाषाएँ लैटिन भाषा परिवार की है। वहाँ के निवासी अधिकतर देशज यूरोपीय, जिन्हें क्रियोल कहा जाता था, यूरोपीय और अफ्रीकी मूल के हैं। उनमें से अधिकांश लोग कैथोलिक धर्मावलंबी हैं। उनकी संस्कृति में यूरोपीय परंपराओं के साथ मिली हुई देसी परंपराओं के तत्व विद्यमान हैं।